Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vaginal infection के बारे में, मतलब योनि का इन्फेक्शन। इस वीडियो में हम बात करेंगे योनि का इन्फेक्शन क्या होता है, क्यों होता है, क्या कारण होते हैं, क्या इलाज होता है, कौन सी मेडिसिन यूज़ होती हैं, साथ में हम घरेलू इलाज और सावधानियां और बचाव, उसके साथ साथ में हम ये भी बात करेंगे कि Diet में क्या खाएं और क्या ना खाएं। अगर हम Vaginal infection की बात करें तो नॉर्मल वेजाइना जो होती है अंदर से पिंकिश गुलाबी रंग की होती है, बट यदि वेजाइना के अंदर किसी तरीके का इन्फेक्शन हो जाता है तो क्या होता है, ये लाल हो जाती है, साथ में इसमें सूजन या रैशेस भी हो सकते हैं। अगर हम बात करें वेजाइना में इन्फेक्शन के कारण क्या होते हैं तो इसमें कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिनकी हम आगे बात करेंगे, साथ में यीस्ट या फंगस। उसके अलावा हार्मोन्स का असंतुलन या फिर डायबिटीज़, साथ साथ में एंटीबायोटिक्स का ज़्यादा इस्तेमाल करना, उसके अलावा यदि किसी व्यक्ति में लो इम्यूनिटी है या फिर अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं, काफ़ी बार क्या होता है पार्टनर की वजह से भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। उसके अलावा यदि किसी तरीके की इंजरीज हो जाती है इंटरनल पार्ट्स में, या फिर आपका जो विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल कम है तो इसकी वजह से भी आपको बार-बार इन्फेक्शन हो सकते हैं। अगर हम बात करें इसके लक्षण क्या होते हैं तो इसके लक्षण क्या होते हैं, योनि में खुजली होना, पेशाब के दौरान दर्द या जलन महसूस करना, संभोग के दौरान, सेक्स के दौरान दर्द, या फिर योनि से किसी तरीके का खून आना है या धब्बा सा दिखाई देना, योनि के आसपास में सूजन या रेडनेस, साथ में योनि से जो डिस्चार्ज होता है, जो पानी निकलता है, उसकी मात्रा में बदलाव या फिर उसका जो कलर होता है उसके अंदर बदलाव होना। अगर हम योनि के पानी या योनि से डिस्चार्ज की अगर हम बात करें तो ये डिस्चार्ज योनि से होना एक नॉर्मल चीज़ होती है और ये जो होता है सर्विक्स और गर्भाशय की ग्रंथियों के द्वारा पानी निकाला जाता है। इस पानी निकालने का मतलब ये होता है कि आपकी जो योनि है उसको साफ रख सकें, साथ साथ में योनि में बहुत सारे डेड टिश्यूज़ और बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं जिनको बाहर निकाला जाता है। साथ में इससे क्या होता है, योनि का जो टेम्परेचर है वो भी मेंटेन होकर रहता है। योनि का जो पानी होता है वो पीरियड के अलग-अलग डेज में अलग-अलग हो सकता है। यदि हम इसके पानी की बात करें तो मुख्य जो होता है सफ़ेद पानी आता है और ये हल्का, बहुत हल्का पतला पानी होता है। अगर ऐसा पानी है तो नॉर्मल होता है, इसके लिए आप घबराएं नहीं। यदि योनि का पानी जो सफ़ेद है लेकिन गाढ़ा है तो भी ये नॉर्मल होता है, बट यदि इस पानी में साथ-साथ में आपको खुजली, जलन या फिर आपको कुछ अस, अस, कुछ डिफरेंट लगता है तो ये इन्फेक्शन का कारण हो सकता है। पीला पानी, अगर हम पीले की बात करें तो ये अबनॉर्मल होता है और ये इन्फेक्शन का संकेत होता है। साथ-साथ में यदि इसके अंदर स्मेल भी आती है तो इसको ये कंफर्म करता है। हरा पानी, हरा पानी भी अबनॉर्मल होता है, ये भी जो होता है इन्फेक्शन को दर्शाता है।
अगर हम बात करें भूरे रंग की पानी के, तो भूरे रंग का जो पानी होता है, मतलब इसमें कुछ कुछ जो होता है खून होता है, तो ये जो होता है आपका पीरियड डिस्टर्ब होता है, पीसीओडी वगैरह उसका संकेत हो सकता है। साथ साथ में जो सर्वाइकल कैंसर, गर्भाशय या इसमें किसी तरीके की इंजरी होती है तब भी ऐसा हो सकता है। यदि आपका जो पानी है उसमें जो होता है खून बहुत ज़्यादा आता है, मतलब मासिक जो आप ख़त्म हो जाता है उसके बाद में या उससे पहले भी, तो ये एबनॉर्मल कंडीशन होती है। ये किसी तरीके का अंदर किसी इंजरी, एंडोमेट्राइटिस या फिर सर्वाइकल कैंसर या फाइब्रॉइड कंडीशन को दर्शाता है। अगर हम बात करें बैक्टीरियाज की, तो जो बैक्टीरिया जो कॉमन होते हैं कैंडिडा, क्लेमाइडिया, गोनोरिया और ट्राइकोमोनासिस होते हैं। ये मुख्य जो होते हैं बैक्टीरिया फंगस होते हैं जिनकी वजह से इन्फेक्शन होता है। सो, आपके डॉक्टर को आपको कब दिखाना चाहिए? तो यदि आपका जो योनि का रंग है उसमें पानी में कोई बदलाव होता है, आपको स्मेल्स आती है, यदि योनि के आसपास में आपको सूजन, जलन, खुजली या कुछ रैशेज महसूस होते हैं, या फिर आपको पेशाब करते वक्त किसी तरीके की परेशानी होती है, या आपको इंटरकोर्स के दौरान, संभोग के दौरान किसी तरीके का दर्द होता है, तो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। आपके डॉक्टर आपको कुछ जांच लिखेंगे, जैसे कि complete blood count test with ESR. So उसमें क्या होगा, ईएसआर आपका पॉजिटिव होगा, साथ में यूरिन एग्जामिनेशन, रूटीन माइक्रोस्कोपिक या यूरिन कल्चर, उसके अलावा जेनाइटल ट्रैक्ट का अल्ट्रासाउंड भी आपके डॉक्टर करवा सकते हैं, कॉल्पोस्कोपी अंदर देखने के लिए। उसके अलावा आपके डॉक्टर आपको एलबीसी या पैप स्मीयर भी टेस्ट करवा सकते हैं, या ज़रूरत पड़े तो कैंसर की जांच के लिए फर्दर डॉक्टर आपको बायोप्सी भी करवा सकते हैं। उसके अलावा अन्य टेस्ट जैसे कि vitamin D, vitamin B twelve, ये टेस्ट भी आपके डॉक्टर आपको करवा सकते हैं। यदि हम इसके इलाज की बात करें तो इसके इलाज के लिए सबसे पहले आपके डॉक्टर आपको एंटी फंगल क्रीम वगैरह देंगे, या फिर आपकी जो योनि में डालने के लिए जो टैबलेट होती हैं, पेसरीज होती हैं वो। उसके अलावा antacids, lactic acid bacilli spores, B complex preparation, उसके अलावा एंटीबायोटिक्स भी देंगे जो मुख्य होती हैं। एंटीबायोटिक इसमें काफ़ी तरीके की यूज़ होती हैं, जैसे एम्पीसिलिन, क्लॉक्सासिलिन या फिर एमॉक्सिसिलिन या ऑर्निडाजोल, मेट्रोनिडाजोल। उसके अलावा डॉक्टर आपको अन्य एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। यदि हम इसके डोमेस्टिक ट्रीटमेंट की बात करें तो आपको नारियल का तेल जो होता है, जहाँ पर आपको रेडनेस वगैरह दिखाई देती है, इचिंग वगैरह, वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में यदि आपको इन्फेक्शन है तो प्याज, लहसुन और जिंजर वगैरह का आप इस्तेमाल ज़्यादा करें, इससे क्या होगा, सूजन वगैरह कम होगी और ये इन्फेक्शन को भी रोकते हैं। साथ में दही का भी इस्तेमाल करें। उसके अलावा बोरिक एसिड जो सपोजिटरीज होती हैं, आपके डॉक्टर भी आपको रिकमेंड कर सकते हैं। इसके लिए आप क्या खाएं, तो आपको रोज़ाना आठ से दस गिलास पानी पीना है, क्योंकि पानी जो है आपकी योनि को जो होता है काफ़ी सारा काफ़ी तंदुरुस्त रखता है। साथ साथ में खट्टे फलों का जो रस वगैरह पिएं या उनके खट्टे फलों का ज़्यादा इस्तेमाल करें, जैसे अमरूद, सेब, नींबू वगैरह, अंगूर वगैरह, इनका इस्तेमाल ज़्यादा करें। उसके अलावा तुलसी के पत्ती वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया, प्याज, लहसुन और जिंजर का आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना है।
उसके अलावा दही भी आपको रेगुलर खाना है। इससे क्या होगा कि आपका जो टेम्परेचर है योनि का वो भी मेंटेन रहेगा तथा जो इसके जो अच्छे बैक्टीरिया हैं उसको मेंटेन करने में भी दही काफ़ी मदद करेगा। यदि हम बात करें क्या नहीं खाना है तो आपको पैक्ड फूड अवॉइड करना है, कम खाना है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, साथ में चाय कॉफ़ी वगैरह आपको कम लेना है, साथ में ज़्यादा नमक भी ना खाएं। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो कम स्मोकिंग करें और शराब ना पिएं। उसके अलावा केले वगैरह का मात्रा भी, केले में पोटेशियम होता है तो ये कम लें आप। आपको साथ में कुछ सावधानियां बरतनी होती हैं, जैसे कि आप जब भी पेशाब लगे तो पेशाब करने ज़रूर जाएं। पेशाब करने के बाद आप जो योनि को धो लें। उसके अलावा आपको सूती अंडरवियर पहनना है, जो टाइट फिटिंग ज़्यादा नहीं पहनना है। नहाते वक्त आपको जनन अंगों की सफाई रखनी है। एंटीबायोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। आपको जो गीले कपड़े हैं उसमें नहीं रहना है ज़्यादा समय तक, और जो पैड है उसको रेगुलर मासिक दौरान के दौरान आपको रेगुलर जो है उसको चेंज करना है। उसके अलावा जो सुगंधित प्रोडक्ट्स होते हैं, स्प्रेज वगैरह होते हैं, आपको उनसे कम इस्तेमाल करना है। यदि हम बात करें कि जो मैरिड कपल होते हैं उनको क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, तो उसके लिए संभोग के बाद आपको योनि की स्वच्छता मेंटेन करके रखना है, साथ में उसको साफ़ करना है। साफ़ करने के लिए आप टिश्यू पेपर या साफ़ कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। और सेक्स के दौरान जो है आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि यदि आपके एक पार्टनर को इन्फेक्शन हो रखा है तो आपको उस दौरान इंटरकोर्स नहीं करना है, अदरवाइज़ क्या होगा, दूसरे पार्टनर को भी जो होगा इन्फेक्शन हो जाएगा। यदि हम बात करें इन्फेक्शन जाने में कितना समय लगता है, कितने समय में चला जाएगा, तो ये डिपेंड करता है कि आपका इन्फेक्शन किस तरीके का है और उसका क्या इलाज किया जा रहा है। अगर आपका इन्फेक्शन नॉर्मल है तो हो सकता है उसके लिए इलाज की भी ज़रूरत ना पड़े और वो दो तीन दिन में ही या हफ्ते में ठीक हो जाए। बट यदि आपका इन्फेक्शन जो होता है गंभीर होता है तो उसमें आपको दो से तीन या एक महीना भी ट्रीटमेंट में लग सकता है। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.